आज मैं आपके साथ केसर पिस्ता आइसक्रीम बनाने की रेसिपी को शेयर करूँगी। केसर पिस्ता आइसक्रीम बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाती है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। ये आइसक्रीम जो है हमारी झटपट बन के तैयार हो जाती है और इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो हम आइसक्रीम बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर एक कढ़ाई के अंदर एक कप लिया है दूध और दूध को हमने पहले से बॉईल कर रखा था। तो अभी ये रूम टेम्परेचर पे है, इसको हमने कढ़ाई के अंदर ऐड कर दिया है बॉईल आने के लिए। साथ में हमने एक कप के अंदर यहाँ पर आधा कप डाला है इसके अंदर दूध और यहाँ पर हम दो चम्मच इसके अंदर ऐड करेंगे केसर पिस्ता फ्लेवर और इसको अच्छे तरीके से घोल के इसकी स्लरी को रेडी कर लेंगे। जो हमारा कढ़ाई वाला दूध है उसको हम लगातार चलाते रहेंगे। इसके अंदर बॉईल आ गया है तो इसके अंदर अब हम ऐड करेंगे यहाँ पर एक कप चीनी। चीनी भी इसके अंदर हमने ऐड कर दी है और इसको दो मिनट के लिए हम यहाँ पर मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे। इसके बाद में जो हमने यहाँ पर स्लरी को रेडी किया था तो स्लरी को हम यहाँ पर कढ़ाई वाले दूध के अंदर मिला देंगे और स्लरी डालने के बाद ये जो है बहुत ही जल्दी गाढ़ा होने लगता है तो इसको हम लगातार चलाते हुए इसी तरीके से पकाएँगे और इसको हमने मीडियम फ्लेम पर पकाना है। तो यहाँ पर हम इसको पाँच से छः मिनट के लिए इसी तरीके से लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो ये कढ़ाई के तले में चिपक जाती है। अब जो हमारी स्लरी है वो रेडी हो चुकी है तो यहाँ पर हमने इसको एक अलग बाउल के अंदर निकाल लिया है और इसको हम किचन काउंटर पर रख देंगे 20 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए। इसके बाद में इतने ठंडी होगी, इतने हम अपनी व्हिपिंग क्रीम को रेडी कर लेते हैं। यहाँ पर हमने एक कप ली है व्हिपिंग क्रीम, ये नॉन डेयरी व्हिपिंग क्रीम ली है हमने और इसको हमने यहाँ पर बाउल के अंदर डाल दिया है और इसको हम विस्कर की हेल्प से यहाँ पर विस्क करेंगे। तो अगर आपके पास इलेक्ट्रिक विस्कर ना हो तो यहाँ पर आप हैंड विस्कर की भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद में ये विस्क हो चुकी है तो जो हमने स्लरी बनाई थी उसको भी हमने इसके अंदर ऐड कर दिया है और दोनों इंग्रेडिएंट को हम यहाँ पर अच्छे तरीके से विस्क करेंगे और इसको बस हमें पाँच से छः मिनट के लिए लगातार चलाते हुए इसी तरीके से विस्क करना है। तो जो हमारी आइसक्रीम है ये बनकर रेडी हो चुकी है और इसके अंदर इस तरीके से हमें आइसक्रीम को बनाना है और अब आइसक्रीम को हम एयर टाइट कंटेनर के अंदर डाल देंगे। तो हमने यहाँ पर एक कंटेनर लिया है जिसके अंदर हम आइसक्रीम का जो मिक्सचर है उसको ऐड कर देंगे और ऊपर से फॉइल पेपर लगाकर हम इसके जो ढक्कन है उसको ढक देंगे। अब आइसक्रीम बन चुकी है तो इसको हम सेट होने के लिए यहाँ पर हमने फ्रीजर के अंदर रख दिया है। हमने यहाँ पर इसको ओवरनाइट के लिए रखा है और नेक्स्ट डे हमने यहाँ पर इसको अब खोल के देखा है तो जो आइसक्रीम है वो बन के तैयार हो चुकी है। आइसक्रीम का बहुत ही ज़्यादा क्रीमी टेक्सचर आया है, आप देख सकते हैं ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनी थी और जो आइसक्रीम हमारी है वो बनकर रेडी हो चुकी है तो इसको हम इस तरीके से अलग प्लेट के अंदर निकाल लेंगे। अगर आपके पास आइसक्रीम स्कूप नहीं है तो इस तरीके से आप चमचे की हेल्प से इसको निकाल सकते हैं, ये इजीली निकल जाती है। इसके बाद में ऊपर से हमने यहाँ पर ग्रीन कलर के पर्ल्स लगाए हैं और साथ में हमने कलरफुल पर्ल्स लगाए हैं।
जो हमारी आइसक्रीम है, केसर पिस्ता आइसक्रीम, ये बनकर रेडी हो चुकी है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। video कैसी लगी वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। video अच्छी लगी हो तो आप लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और आप मेरी video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी तरीके से आप मेरे साथ इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं। मेरे इंस्टाग्राम की आईडी है madhukirasoi और साथ में आप मुझे यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब करें, madhukirasoi।